हेलो फ्रेंड्स, मैं एनएल सर आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल ADM Education Hub में पुनः एक बार स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं BHU M.Ed Entrance -2020 के क्वेश्चन पेपर की Answer Key के बारे में। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर एक सौ, एक सौ पाँच से लेकर के, सॉरी एक सौ पाँच से नहीं, हम लोग हिंदी वाले सेक्शन को पकड़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 121 से लेकर के 136 तक के, ठीक है। ये हिंदी वाला पोर्शन को हम लोग कवर करेंगे इस वाले वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों को मेरा प्रयास अच्छा लग रहा होगा, तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलिएगा। चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। इस चैनल को आप अगर बीएड कर रहे हैं, आप अगर एमए कर रहे हैं, बीए कर रहे हैं, या आप शिक्षक शिक्षा से जुड़ना चाहते हैं, किसी भी प्रकार की कोई भी इंफॉर्मेशन आप एजुकेशन से संबंधित चाहते हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि आपको एजुकेशन से रिलेटेड, चाहे वो K V S P R T हो, चाहे वो आपके K V S T G T P G T हो, एन वी एस का हो, या फिर आपका कोई भी T G T P G T हो, किसी भी स्टेट का हो, उससे संबंधित आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। सी टेट से मिलती रहेगी, यूपी टेट से मिलती रहेगी, या स्टेट से यानी सुपर टेट से मिलती रहेगी। हर एक प्रकार की जो जो आपके सामने एग्ज़ाम आते जाएंगे, हर एक एग्ज़ाम की हम तैयारी आपको यूट्यूब पर कराते रहेंगे। तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे समय पर। चलिए देखते हैं देर न करते हुए पहला क्वेश्चन हिंदी वाले पोर्शन का, क्वेश्चन नंबर 121। इसमें एक भी क्वेश्चन गलत नहीं है, तो आप लोग एकदम सही सही आप इसको मिला सकते हैं बिना डाउट के, ठीक है। पर्वत पार्वती मंगल किसकी रचना है? तो दोस्तों ये रचना है तुलसीदास की। गोस्वामी तुलसीदास का देहावसान कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था काशी में, वाराणसी में, अस्सी घाट पर हुआ था। 123, क्वेश्चन नंबर 123, निम्नलिखित में से किसकी रचना फणीश्वर नाथ रेणु ने की? तो दोस्तों इसकी रचना इन्होंने की है मैला आंचल की रचना, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 124, शेखर एक जीवनी किसकी रचना है? तो दोस्तों ये रचना है आपकी, एक मिनट, एक सेकंड, एक सेकंड दोस्तों, हम्म, शेखर एक जीवनी किसकी रचना है? तो दोस्तों ये रचना है जयशंकर प्रसाद की। 124 का आपका फर्स्ट सही है।
सॉरी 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 मिस्टेक होगी। शेखर एक जीवनी किसकी रचना है? तो ये दोस्तों ये वात्स्यायन अज्ञेय की है, ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 125, चंद्रगुप्त नाटक किसकी रच नाटक की रचना किसने की? तो चंद्रगुप्त नाटक की रचना की है आपके जयशंकर प्रसाद जी ने। क्वेश्चन नंबर 125 के दो। क्वेश्चन नंबर 126, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आग का पर्यायवाची है? तो अनल है। कौन सा शब्द उत्थान का विलोमार्थक है? तो उत्थान का विलोमार्थक है पतन, आपका 127 का एक। इसके बाद मोटापा किस प्रकार की संज्ञा का शब्द है? का, का संज्ञा शब्द है तो भाववाचक संज्ञा है। क्वेश्चन नंबर 126, नीलकमल में कौन सा समास है? तो दोस्तों कर्मधारा है, नीलकंठ में बहुब्रीहि है। क्वेश्चन नंबर 130 का दो, क्वेश्चन नंबर 129 का एक, क्वेश्चन नंबर 131 हो गया। अनमोल में कौन सा उपसर्ग है? तो अन उपसर्ग है। क्वेश्चन नंबर 132, फारसी किस वर्ग की भाषा है? तो दोस्तों ये वर्ग है अरबी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 133, निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी सही है? तो दोस्तों ये सही है आशीर्वाद, थर्ड ऑप्शन। राजभाषा हिंदी के विकास का निर्देश संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया? तो दोस्तों ये दिया गया तीन सौ इक्यावन में। आखेट किस प्रकार का शब्द है? तो दोस्तों ये है तत्सम शब्द। कृतज्ञ का विलोम क्या है? तो दोस्तों इसका कृतज्ञ का विलोम है कृतघ्न, कृतघ्न, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को चीज़ें एकदम अच्छे से समझ में आ गई होंगी और आप लोग अपना आंसर की पूरा पूरा मिला लिए होंगे क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के 136 तक का। जिनको भी पेपर मिला होगा वो लोग तो उसको मिला ही लिए होंगे, और जो लोग जिनको पेपर नहीं मिला है उनको स्मृति के आधार पर जो याद होगा उसके आधार पर क्वेश्चंस को आंसर की को आप मिला लीजिएगा, मतलब एक बार आप देख लीजिएगा ताकि क्वेश्चन को देखते ही, ऑप्शन को देखते ही आपको आपके माइंड में आ जाएगा कि आपका आपने कौन सा किया है और इसका राइट आंसर क्या है। तो प्लीज़ अगर आपको मेरा प्रयास अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करने करना नहीं भूलिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नए प्रयास, नए जोश, नए टारगेट के साथ। Okay, bye bye, take care. तब तक के लिए ऑल द बेस्ट आप सभी लोगों को।